जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे आरपीएफ भर्ती 2022 के बारे में। दोस्तों ये वैकेंसी कब आने वाली है, आयु सीमा, शैक्षणिक योग्यता, चयन प्रक्रिया, आवेदन शुल्क, सभी टॉपिकों पे इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं दोस्तों। तो दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों इसमें बताया जा रहा है कि कांस्टेबल पोस्ट रिजल्ट के लिए मतलब आरपीएफ की रिक्त अधिसूचना सभी टॉपिकों पे इस वीडियो में मैं बता देता हूँ। बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता की। आरपीएफ में योग्यता क्या रहने वाली है? उम्मीदवारों को मान्यता प्राप्त बोर्ड या विश्वविद्यालय संस्था से दसवीं कक्षा के लिए उत्तीर्ण होना चाहिए। मतलब इसमें कांस्टेबल और एसआई के लिए वैकेंसी रहने वाली है, तो एसआई के लिए विश्वविद्यालय मतलब आपकी ग्रेजुएशन पास होना चाहिए और कांस्टेबल के लिए दसवीं पास। अब इसके आयु सीमा की बात करें तो आयु सीमा उम्मीदवारों की न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम 25 वर्ष और आयु में छूट कैटेगरी के अनुसार रहेगी। बात करते हैं रेलवे सुरक्षा बल भर्ती अधिसूचना 2022 के बारे में कि कब ये वैकेंसी रहने वाली है, ऑनलाइन फॉर्म कब से। तो आवेदन जमा कराने की प्रारंभिक तिथि अभी जल्द ही अपडेट कर दी जाएगी। आवेदन जमा कराने के अंतिम तिथि जल्द ही आपको अपडेट करवा दी जाएगी दोस्तों। बात करते हैं शुल्क की, तो इसमें शुल्क की अभी उम्मीदवारों को मतलब जो शुल्क विवरण के नीचे दिए गए अधिसूचना में जाकर देखना है, मतलब अभी नोटिस जारी होगा इसका, तब इसकी शुल्क की बात करेंगे। बात करते हैं वेतन की, तो इसके अंदर कांस्टेबल पद के लिए वेतन आपका पच्चीस हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये से आपका वेतन स्टार्ट किया जाएगा दोस्तों। आवेदन कैसे करें, तो आवेदन तरीका आपका ऑनलाइन माध्यम से आपको आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर आपको आरपीएफ का फॉर्म अप्लाई करना है। बात करते हैं चयन प्रक्रिया की दोस्तों, तो चयन प्रक्रिया इसके अंदर रहने वाली है दोस्तों। उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा होगी पहले, फिर शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी होगी, उसके बाद आपका शारीरिक माप पीएम होगा, उसके बाद आपका दस्तावेज सत्यापन डीवी मतलब आधार पर किया जाएगा। ये चयन प्रक्रिया इसमें रहने वाली है दोस्तों आरपीएफ के अंदर। इसकी इसकी अधिसूचना विज्ञापन कब जारी किया जाएगा, तो रेलवे सुरक्षा बल ने आरपीएफ कांस्टेबल के लिए अभी अधिसूचना जारी नहीं की गई है, लेकिन जब भी विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा तो आपको सूचित कर दिया जाएगा। लेकिन नवंबर माह के अंदर इसकी नोटिफिकेशन आने वाला है दोस्तों। ऑनलाइन आवेदन मतलब प्रवेश पत्र उत्तर कुंजी परिणाम कब क्या किया जाएगा, तो प्रिंट के आधार पर किया जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों बहुत शानदार नौकरी है, आप भी चाहो तो इस वैकेंसी के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद।